बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स का। एक बार फिर हाजिर हैं, हमारे साथ हैं मैडम वीना गोयल, जो कि नेविगेटर सॉल्यूशंस प्राइवेट लिमिटेड को रिप्रेजेंट करते हैं। मैम वीना गोयल 26-27 साल का एक्सपीरियंस है और australia में बहुत बड़ा इनका सक्सेस रेट है। आज इस प्रोग्राम में कई तरह की क्लैरिटी मैम वीना गोयल हमारे साथ शेयर करेंगी। सबसे पहले जो स्टूडेंट्स अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में जाना चाहते हैं उनके लिए Offer Letter, GTE का प्रोसेस और क्यों ज़रूरी है कि तुरंत australia के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपको visa मिलेगा, अगर आपने देर की तो क्या नुकसान होगा। इसी तरह जो मास्टर्स के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेनी है, वहाँ अब पाँच साल की बजाय तीन साल का गैप वो है एक्सेप्टेबल है। इस गैप के बारे में वो पूरी क्लैरिटी देंगे और मास्टर्स की ऑप्शंस भी हमसे क्लियर करेंगे। और बहुत बड़ा visa सक्सेस रेट लेने के लिए और जल्दी GTE क्लियर करने के लिए आप क्या करें, तमाम पॉइंट्स मैम वीना गोयल हमारे साथ पूरी क्लैरिटी से एड्रेस करेंगी। सो मैं चाहूँगा कि तमाम पॉइंट्स आप एक बार हमारे साथ शेयर करें। मैम,
जो 23 पास आउट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा टाइम है अप्लाई करने का। एंड जो ग्रेजुएशन कर रखी है जिन बच्चों ने, उनके लिए मास्टर्स के लिए आपको पता ही है कि आजकल यूनिवर्सिटियों ने कर दिया है। पहले पाँच साल लेते थे, अब काफ़ी सारी यूनिवर्सिटियाँ थ्री इयर्स का स्टडी गैप लेती हैं। अब स्टडी गैप का मतलब ये नहीं कि आप कुछ नहीं कर रहे, मीन्स you are working, या तो आपका बिजनेस है उसके प्रूफ दो, या आप किसी के लिए काम कर रहे हो किसी कंपनी के लिए तो उसका आप अपने सारे जॉब के प्रूफ दो। अब हमारे पास Feb Intake है और हम नवंबर मिड में बैठे हैं, तो आपके पास अभी टाइम है, क्योंकि university Offer Letter, GTE और सारा काम करने में एक से डेढ़ महीना लगता है और फिर सीओई आती है और आप फाइल लगाते हैं और visa डिसीज़न इस टाइम बहुत जल्दी आ रहे हैं विद इन फिफ्टीन डेज़। तो अगर हम सारा टाइम कैलकुलेट करें तो हम बिल्कुल सही टाइम पे इस टाइम है। आप ये मत समझिए लेट है थोड़ा सा, लेकिन इतना लेट नहीं है कि आप अप्लाई ना कर पाएँ, इसलिए आप इमीडिएट अभी अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ रिक्वायरमेंट्स। जो पोस्ट ग्रेजुएशन वाले बच्चे हैं उनके आइल्ट्स रिक्वायरमेंट या पीटीई या TOEFL requirement 6.5 not less than 6 के इक्विवेलेंट होनी चाहिए। इक्विवेलेंसी आप चार्ट में देख सकते हैं टोफल की वेबसाइट पे, पीटीई की वेबसाइट पे, क्योंकि तीन टेस्ट तो ये एक्सेप्टेड हैं। डुओलिंगो होम एडिशन बंद हो चुका है जो कि पहले चल रहा था। अब आपकी जो परसेंटेज है, यहाँ सबसे ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन है जो australia है, इसकी प्रॉब्लम ये है कि GTE पे बच्चा जो है मार खा जाता है। और बहुत सारे बच्चे हमारे पास आ रहे हैं छोटी-छोटी जगहों से, छोटे-छोटे एजेंट्स को उन्होंने फ़ाइल पकड़ा दी, आगे उन्होंने कहीं आगे पास की और उनकी GTE क्लियर नहीं हुई एक-एक साल से। तो बेटर है आप खुद अप्रोच करिए, डायरेक्ट आइए, यहाँ कोई सब एजेंट वाला बा, बात नहीं है कि आपको कुछ पता नहीं चलेगा इन बिटवीन।
नेचुरल आपको दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे सफ़र है, लेकिन टेक्नोलॉजी का टाइम है, आपको आने की ज़रूरत नहीं है। आप फ़ोन पे बात करिए और आप हमें documents भेज सकते हैं, आपकी एनरोलमेंट हो जाती है, आपके Offer Letter आ गए, जीटी के documents हमारा स्टाफ आपको गाइड करता है और ये टोटल प्रोसेस होता है। अब जैसे मैंने आइल्ट्स का बताया, ऐसे ही एकेडमिक, इसमें universities हैं level 1, level 2, level 3 या सेक्शन 1 2 3 यूनिवर्सिटियाँ हमारी उन्होंने कैटेगराइज की हैं। कुछ यूनिवर्सिटियाँ हमारी जो है सेक्शन 1 में है, उसकी थोड़ी कम परसेंटेज, मान लीजिए 55% है, वो एक्सेप्ट हो जाएगी। अब सेक्शन 2 3 की है वो 60-65% लेंगे, ये ग्रेजुएशन वाले बच्चों की बात कर रही हूँ। अब अगर प्लस टू वाला स्टूडेंट है तो वो C B S E, C B S E या आई सी एस ई बोर्ड को इस टाइम एक्सेप्ट कर रहे हैं। स्टेट बोर्ड को बहुत कम एक्सेप्ट कर रहे हैं। स्टेट बोर्ड का बच्चा हो, आर्ट्स का बच्चा हो, तो इस टाइम बिल्कुल ही नहीं ले रही हैं, वो बहुत स्ट्रगल कर रहा है बच्चा। अब बहुत सारी इंक्वायरी आती हैं, सी, अ, उनका आर्ट्स का, अ, सब्जेक्ट्स लिए हुए हैं और आइल्ट्स में एक में 5.5 बैंड है और उन्होंने स्टेट बोर्ड से किया है, तो please big no this time, क्योंकि अभी हालात बड़े अच्छे नहीं हैं। C B S E student आपके 65% ओवरऑल मेन सब्जेक्ट्स में और कुछ यूनिवर्सिटियाँ 60%, लेकिन नॉट ओवरऑल मेन सब्जेक्ट्स में, मतलब चार मेन सब्जेक्ट अगर हैं उन चार में आपके 60% मिनिमम होने चाहिए या 65 होने चाहिए। Medical, non medical, commerce, these are most welcome. IELTS 6 band each हम मांग रहे हैं प्लस टू वाले स्टूडेंट से, पोस्ट ग्रेजुएशन वालों से 6.5 मांग रहे हैं। अब कौन सा कोर्स लें, सबसे बड़ा चैलेंज हर बच्चे को ये है कि मैं कोर्स कौन सा लूं। कोर्स आप हमेशा पहले बड़े अच्छे से खुद सर्च करिए कौन सा कोर्स आपके लिए, हम गाइड करेंगे। मैं हमेशा आपको ये जो अब टाइम चल रहा है वो बड़ा ही एक जिसको कहना है चैलेंजिंग टाइम चल रहा है, जिसमें आप बहुत फास्ट आपको आगे जाना है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो आप आईटी से रिलेटेड, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से related, cyber security, data security, आपका ये फिर आपका बहुत सारे क्लाउड कंप्यूटिंग आ गया, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज हैं जो कि आपके फ्यूचर के लिए बहुत अच्छा है। आपका जॉब बहुत अच्छी मिलती है, जॉब मिलेंगी तो आपके सेटलमेंट तो खुद ही है। आप देखिए इतने अच्छे कोर्सेज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अपने कि एक बच्चे को आराम से hundred, hundred fifty thousand dollar तक की जॉब मिलती है, लेकिन डिपेंड्स ऑन योर कैलिबर कि आपने क्या किया है। अगर आप यहाँ से फाइल अप्लाई कर रहे हैं दो से तीन महीने का अगर आपको टाइम सारा टोटल प्रोसेस में लग रहा है तो आप एक छोटा मोटा दो तीन महीने का यहाँ कोर्स कर लो। आप जैसे आइल्स करते हो, आइल्स के सिक्स बैंड के लिए आप दो से तीन महीने की क्लासें लगा रहे हो या एक महीने की क्लास लगा रहे हो, वाई नॉट कि आप दो से तीन महीने का कोई आईटी का कोर्स कर लो, कोई टेक्नोलॉजी के कोर्स में जा रहे हो तो उससे रिलेटेड छोटा सा टेक्निकल कोर्स कर लो, तो वहाँ जाके आपको जॉब के चैलेंजेस नहीं आते। आपके सेटलमेंट के लिए सबसे अच्छा यही तरीका होता है।
Thank you so much. So बड़े क्लैरिटी से सभी बातों पर हमें जानकारी दी है मैम वीना गोयल ने। स्क्रीन पे नंबर है, इस नंबर पे आप बात करके और क्लैरिटी ले सकते हैं और आप अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। Thank you so much.
Thank you.